Gautam online study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपके लिए हम लेके आए हैं ग्रुप फोर रिजल्ट की अपडेट। सब कुछ बताएँगे क्यों रुका है रिजल्ट। आपको सिर्फ एक काम करना है कि लास्ट तक देखना है वीडियो को और शेयर करना है अपने सभी दोस्तों को, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी हो सके। ठीक है, और व्यापम से जुड़ी हर जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेड बटन पर क्लिक करके, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आचार संहिता के नाम पर रिजल्ट रोका गया है। आचार संहिता के नाम पर रिजल्ट रोका गया है। पीईबी ने ग्रुप फोर का रिजल्ट 45 डे में जारी करने की घोषणा की थी, जबकि दोगुना समय बीत चुका है। हम लोग महीने भर से पीईबी को फ़ोन कर रहे हैं, लेकिन संतोषजनक जवाब नहीं मिल रहा है। जब पीएससी का रिजल्ट आचार संहिता में आ सकता है तो पीईबी का क्यों नहीं? ठीक है, ये बोला जितेंद्र चौधरी, माया भारती, प्रिया अलावा, वीरवाल मिलवाना। ठीक है, ये प्रतिभागी हैं, इन्होंने ऐसा लिखा है। ठीक है, इनके द्वारा ये बोला गया है। अब बताते हैं कि क्या, देखिए, फिलहाल कुछ कह नहीं सकते हैं ग्रुप फोर परीक्षा का रिजल्ट कब तक आएगा, फिलहाल कुछ कह नहीं सकते। वैसे हमारी तैयारी पूरी है। दरअसल आचार संहिता लगने से हर काम की चुनाव आयोग से परमिशन लेनी पड़ती है। किसके द्वारा बोला गया है? K S Bhadauria, exam controller, PEB. आचार संहिता लगने से हर काम की चुनाव आयोग से परमिशन लेनी पड़ती है। हमने आयोग से अनुमति मांगी है, जब वहां से जवाब आ जाएगा तो रिजल्ट जारी, जारी सॉरी रिजल्ट जारी कर देंगे। ठीक है, ये बोला गया किसके द्वारा? के एस भदौरिया के द्वारा। ठीक है, व्यापम के, पीईबी के, प्रोफेशनल एग्जाम बोर्ड के एग्जाम कंट्रोलर के एस भदौरिया ने ये कहा है। ठीक है, अब देखते हैं और क्या मामले का परीक्षण कर निर्णय लेंगे। ठीक है, तो ये मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के द्वारा क्या बोला गया है, वी एल कांताराव के द्वारा, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। सिर्फ आप लास्ट तक देखिए और शेयर करिए अपने सभी दोस्तों को। ग्रुप फोर की परीक्षा के रिजल्ट को लेकर पीईबी ने हमें प्रस्ताव भेजा है, इसकी जानकारी निकलवाता हूँ, जल्द ही इसका परीक्षण कराएंगे। रिजल्ट जारी करने में कोई तकनीकी समस्या नहीं होगी तो आयोग भी अनुमति दे देगा। ठीक है, इस बारे में संबंधित अधिकारियों से चर्चा की जाएगी। ये बोला है वी एल कांताराव, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, मध्य प्रदेश। ठीक है, तो ये अपडेट थी आपके लिए ग्रुप फोर के रिजल्ट के लिए, जो भी अभी वेट कर रहे हैं तो ये अपडेट है।
अभी के न्यूज़पेपर में ही आया है ये, ठीक है, उसी का कटिंग के द्वारा मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप शेयर करें अपने सभी दोस्तों को, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी हो सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेड बटन पर क्लिक करके, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन मिलती रही आपको पल पल की, हर समय आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है। ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेगी, तो आप सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, ठीक है, और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। Thank you.